हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। दोस्तों, अगर आपके पास Samsung Galaxy F23 mobile है और आप उसमें ऐप लॉक को लगाना चाहते हो भी fingerprint के साथ में, यानी कि आप ऐप लॉक भी कर पाओगे और साथ ही साथ fingerprint को भी लगा पाओगे, जिससे कि आप अपने fingerprint के द्वारा ही ऐप लॉक को ओपन कर पाओगे। तो इस पूरी सेटिंग को कैसे करना है, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या पड़ेगा, अपने जो मोबाइल का प्ले स्टोर होता है उसको ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सर्च बार में लिख देना है ऐप लॉक fingerprint. तो सर्च बार में ऐप लॉक fingerprint लिख करके सर्च कर देना है और जैसे ही सर्च कर दोगे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन मिल रही है ऐप लॉक fingerprint. तो आपको ऐप लॉक fingerprint वाली एप्लीकेशन पर क्लिक करना है और ये वाली एप्लीकेशन आपको देख लेना है, इसी को इंस्टॉल कर लेना है। जैसे आप इसको इंस्टॉल कर लोगे तो आपको उसके बाद ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना पिन बना लेना है चार अंकों का। उसके बाद राइट के निशान पर क्लिक करना है, फिर से पिन कन्फर्म कर देना है अपना और फिर से राइट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जो है अपने fingerprint को भी ऐड करवा सकते हो। उसके लिए यहाँ पर आपको यस पर क्लिक कर देना है या फिर आपको नो कर देना है। उस अभी मैं बताऊंगा कैसे fingerprint को ऐड कर पाओगे। तो अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पर सबसे पहले प्लस के आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद सारे ऐप्स आपके सामने आ जाएंगे। अब इनमें से जिसको भी लॉक करना है उसको लॉक कर दीजिए। लॉक करने के बाद आपको बैक आना है या फिर आपको प्लस के आइकन पर फिर से क्लिक करके यहाँ पर जो है सभी को टिक मार्क कर लीजिए, यानी कि इनेबल कर देना है। उसके बाद प्लस के आइकन पर फिर से क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर इसको कुछ परमिशन देना पड़ेगा तो इसके लिए ओके करना है और इसकी परमिशंस को दे देना है। यहाँ पर ऐप लॉक रहा ये और इसको मैं अलाउ कर देता हूँ। उसके बाद फिर से ओके कर देना है और फिर से इसकी परमिशन को जो मांगता है उसको दे देना है और फिर से ओके पर क्लिक करना है और यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखोगे तो आपके सामने ये वाले ऐप्स आपके लॉक हो चुके हैं। अब दोस्तों इनमें fingerprint को ऐड करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर ऊपर के साइड में देखिए सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ से आप सेटिंग पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ पासवर्ड सेटिंग, तो आपको पासवर्ड सेटिंग पर क्लिक करना है। यहाँ से लिखा हुआ है यूज़ fingerprint, तो इसको इनेबल कर देना है। यूज़ fingerprint को जैसे आप इनेबल कर दोगे तो आपके ऐप लॉक में fingerprint लग जाएगा। यहाँ पर मैंने क्रोम को शायद लॉक किया था, तो यहाँ पर जैसे ही क्रोम को मैं ओपन कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पर fingerprint मांग रहा है। अगर मैं fingerprint दे दूँगा तो यहाँ से ये ओपन हो जाएगा, नहीं तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल सकता हूँ और पासवर्ड डालने के बाद ये जो है ओपन हो जाएगा। देखिए ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर जो है fingerprint app lock को सेट कर सकते हो अपने Samsung Galaxy F23 mobile में।